तो स्टूडेंट गुड मॉर्निंग रीशेड्यूल हो चुका है 10th, 11th एंड 12th के बच्चों का एनुअल रेगुलर की जो एग्जामिनेशन हो रहे थे hard zone area and soft zone area का जो DATESHEET है वो फिर से रीन्यू कर दिया गया है। तो आपको बता दूं जितने भी आपके एग्जामिनेशन हुए थे मैं आपको बता दूं एक बार फिर से लिए जाएंगे। और आपको बता दूं आपकी DATESHEET आपकी आउट कर दी गई है 10th, 11th एंड 12th के बच्चों की। तो आपको बता दूं जितने भी पहले एग्जामिनेशन हुए थे आपके रेगुलर के, तो आपको बता दूं वो एग्जामिनेशन सारे रद्द हो चुके हैं। बस आपको DATESHEET दिखा दी गई है और बता दी गई है, नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। तो आपको मैं बता दूं अगर आपको ये वाला नोटिफिकेशन चाहिए तो हमारे साथ जुड़े रहें, तो आपको पता चल जाएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो आपको बता दूं, जो आपको बता दूं हार्ड जोन के बच्चे हैं, जो सॉफ्ट जोन के बच्चे हैं, अगर आप सॉफ्ट जोन एरियाज में आते हो तो आपको बता दूं क्लास 11th की ये रही रिवाइज DATESHEET। तो आपको बता दूं आपका पहला पेपर है इंग्लिश का, उसके बाद ज्योग्राफी का, फिर केमिस्ट्री का, उसके बाद जो भी है। तो आपको बता दूं ये है सॉफ्ट जोन एरिया का। तो आपको बता दूं 11th का। तो आपको बता दूं ये जम्मू के बच्चे हैं या कश्मीर के बच्चे हैं, सबके लिए है, बस आपने स्कूल से पता कर लीजिएगा। तो मैं आपको बता दूं ये रहा 11th का, उसके बाद अभी आया है 10th क्लास का। तो आपको बता दूं ये है UT of the Jammu and Kashmir and Ladakh का, ठीक है। तो आपको बता दूं हार्ड जोन एरिया का 10th क्लास का DATESHEET रिवाइज है। तो आपको बता दूं 4 तारीख को आपका पेपर है, 4/4/2024। तो आपको बता दूं पहला वोकेशनल सब्जेक्ट का होगा, उसके बाद जो भी है आपके होंगे। तो उसके बाद मैं आपको बता दूं रिवाइज DATESHEET आपको बता दूं, अभी आपको बता दूं हार्ड जोन एरियाज की आई है। तो आपको बता दूं एनुअल रेगुलर में 2024 में जो भी बच्चे एग्जामिनेशन दे रहे थे उनके लिए फिर से DATESHEET आउट की गई है। तो आपको बता दूं 22/4/2024 से आपका एग्जामिनेशन शुरू है 11th का हार्ड जोन एरियाज में। तो आपको बता दूं ये रही हार्ड जोन एरिया की DATESHEET। तो अपना अपना स्क्रीनशॉट ले लें। तो आपको बता दूं इसके बाद एक और DATESHEET आई है क्लास 12th की। तो आपको बता दूं 12th के जितने भी हार्ड जोन एरियाज के बच्चे हैं, तो आपको बता दूं आपका भी आपका जो एग्जामिनेशन है फिर से लिया जा रहा है, तो अपना चेक कर लें। तो आपको बता दूं 8/4/2024 से 12th क्लास के हार्ड जोन के एग्जामिनेशन फिर से लिए जाएंगे, जो भी पहले हुए हैं सब रद्द कर दिए गए हैं। तो आपको बता दूं ये है आपकी DATESHEET जो भी रिवाइज आई है। तो अगर आपको कोई डाउट रहता है, अगर आपको कोई भी डाउट रहता है किसी भी डिवीजन से हो, तो मेरे साथ आप जुड़ सकते हो कमेंट में। कमेंट में आप रिप्लाई चाहते हो तो कमेंट में कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो कमेंट में आए, मैं आपको हर एक हेल्प करूंगा आपका और आपको रिप्लाई दूंगा, ठीक है। धन्यवाद।